जेहिंद्र नमस्कार मेरे सेर्षेलियों श्वागत आप सबको अपने यूटूब चैनल कमांडो केड में पर दोस्तों आज का हमारा वीडियो इसपेशली ससी जीडी की फाइनल कटोप को लेकर है कि ससी जीडी की फाइनल कटोप इस बार जो दोजार चोबिस मेली बढ़ती चल रही है उस पर क्या फरक पड़ेगा फीजिकल और मेडिकल एक साथ होने से वेसे आप सब को यह सा लग रहा होगा कि इस बार कटोप उपर जाएगी पिछली बारों की बजाए लेकिन ऐसा नहीं होगा इस बार कटोप डाउन जाएगी अगर आप पिछली कई बढ़तिय तो लार्डों मैं आपको बताऊं कि एस सी जीडी में आज से आज तक हर एक वेकेंसी में पोस्ट वेकेंसी खाली रह जाती है दो जार धाईजार पंद्रासों हर बार उसके पिछे जो लोजिक काम करता है वह रहता है फिजील कटोप और मेडील कटोप अलग-अलग आना इ पांच पोस्ट है दस विद्यारती है दस में से पांच पोस्ट के लिए साथ बच्चों को बुलाया गया उन्हें से तीन मेडीकल के लिए फिट हुए और चार फेलोगे तो आगे पोस्ट कितनी फिल हुई केबल तीन-दो खाली रह गई उस केटेगरी के दूसरे को मिलेग और उसरे क Spaß कर्या नहीं तो ये किसके एक और हुआ ये फिजिकल की माध्य वाजन हुए अगर आप सही नहीं समझे तो एक बार बताता हूं किसी वेकेंस सब्सक्ते की नहीं ठीक है पांच पद है शुरुवात में यहां से 20 बढ़ते फिजिकल के लिए दोड़ते हैं 20 बचों में से 10 बच्चे क्या कर जाते हैं फिजिकल पास कर जाते हैं ठीक है फिजिकल पास कर जाते हैं अब यहां पर एक कटोप आती है तो कटोप आती है तो हर बार कितना गुणा करते हैं पदों के धाई गुना कि आरहम इतने बच्चों को ही पास करेंगे तो क्यों मेडिकल के लिए बच्चों को पास किया जाता है तो अगर मान लो गराश है यहां पद कम कर ले उदान के लिए आप समझना कि 10 में से कुल मिला के दो गुना यह नी पद है मान लो 5 यहां पर मान के चलो यह संख्या 30 है यहां पर 20 हो ठीक है कि 20 क्वालिफाइब करके इस में यह एक एक पद बनबन के बनबन के फिर कितना रूप लेते हैं पंद्रह सो दो हजार और आप बताओं पचीस जार की पदों की जो बढ़ती थी पचीस जार दो सो इग्यतर पदों पर जो बढ़ती आई थी इससे पहले वाली उस वेकेंसी में भी जो फुल फिल हुए थे वो पदों को पांच पद है तो अगर साथ में आती है इसका मतलब है कोई भी पद खाली नहीं रहे गा आप पता है मेंडीकल और फिजिकल दोनों साथ में होंगे इसका मतलब यह है कि एक भी पद खाली नहीं एक एक सर्विश्मेन को छोड़ कर और उनके पदों को रिजर्व नहीं किया जाता है समझगे वह पर डिवाइड़ हो जाते हैं बाद में तो कुली मिला के कटोब भलें चार नंबर नीची रहे दलत मावं काπό व्हाहता हँ चार नीची रहे हए हर बार की कर टोफ से इस बार की कर टोफ डाउन रहने के चांसे रहेंगे के टेग्री कि ठीक है तो इसका फाइदा यह होगा आपकी कट वं में की चड़ाव नहीं होगा उतार होगा नीचे आएगी कटोप हाँ मैं यह नहीं बोलना कि फिछली कटोप से कितना नीचे रहेगी मैं यह बोलना हुआ कि अगर नॉर्मल कटोप अगर उसी परकिरिया से चलते हैं और फीजिकल में जो चट गया वो तो मेडिकल में नहीं आ सकता है इस सक्कर में उसके नमबर ख़ई जाते हैं तो इसी कारण फिर वो पद खाली रहता लास्ट में और इसी विज़े से वेकेंशी में पोस्ट वेकेंशी फिल नहीं होती तो लाड़ लो इसकी कटोप में पिछली बार की बजाए कटोप इस बार डाहून जाएगी नमरों में नहीं अगर नॉर्मल प्रकिरिया के बजाए इस प्रकिरिया से बता रहा हूं ठीक है तो यह आपके लिए अच्छी न्यूज है बुरी नहीं जै हिंद जै भारत